नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार। घरेलू इलाज देखिए, 100% सटीक इलाज देखिए मेरी वीडियो।
नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार आज आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूं। अपने चैनल के माध्यम से आपको बताने जा रहा हूं आयुर्वेदिक उपचार, घरेलू उपाय जो आप घर पर ही करेंगे और आप स्वस्थ रहेंगे। आज की जो वीडियो है, ये वीडियो है ब्रेन ट्यूमर के लिए। जैसे कि लोगों को ब्रेन ट्यूमर की जो परेशानी है वो मैं इसमें आपको थोड़ा बताऊंगा कि इसमें आपको कैसे बचना चाहिए और ये ऑपरेशन पर जो चले जाते हैं इससे आपको कैसे बचाव करना है अपना, क्योंकि ब्रेन ट्यूमर के लक्षण इसमें मैं आपको बताने जा रहा हूं कि ये बनता कैसे है और इसमें आपको परेशानी जो बहुत बड़ी जीवन की परेशानी होती है इससे आपको अपने आप को कैसे आपको बचाना है, ये सिम्टम्स मैं इसमें आपको बताने जा रहा हूं जो आपको बहुत फायदा करेगी ये वीडियो। और इस वीडियो को शेयर भी ज्यादा से ज्यादा करें। ब्रेन ट्यूमर के लक्षण क्या आते हैं? ब्रेन ट्यूमर के लक्षण जैसे कि आपके सर में दर्द हो रहा है या आपके चोट लगी है या आपके ब्लॉकेज बनी है, तो इसमें क्लॉट्स जो आता है ये गांठ का रूप ले लेता है। जब ये गांठ बन जाती है धीरे धीरे बढ़ना शुरू हो जाती है। लेकिन अगर आप इससे पहले ही आपके अगर आपको ये प्रॉब्लम्स आ रही है, अगर आप इससे पहले ही अपना बचाव करें खुद अपने खान पीन से, तो आपका ये ब्रेन ट्यूमर जो आपका बनने जा रहा है ये बनेगा नहीं, ये गांठ भी आपकी घुल जाएगी। इसमें आपको मैं खान पीन बताऊंगा और आपको बताऊंगा परहेज क्या करना है आपको। <coughs> इसमें <coughs> जो आपके सिम्टम्स आते हैं ये मैं आपको बताने जा रहा हूं। जो क्लॉट्स आता है, जो इसमें गांठ जो बननी शुरू होती है, अगर आपको पता लगता है, जैसे कि आपने सीटी स्कैन या एमआरआई कराया है, तो आपको करना क्या है इसमें आपको मैं परहेज ही बता रहा हूं। पहले, पहले आपको किस परहेज पर रहना है। चावल, खटाई, अंडा, मांस, ये चार चीज आपको तुरंत बंद कर देनी है। आपका ब्रेन ट्यूमर नहीं बनेगा। ग्रीन सब्जी पर आ जाना है आपको। कच्ची सब्जी जैसे कि आ, सलाद के रूप में आप उसको खा सकते हैं, जैसे कि मूली, उसके आप जो आ, जो उसके जो पत्ते होते हैं उसको आप ले सकते हैं, उसको आप काट कर हल्का नमक डाल के आप खा सकते हैं। आठ दस पत्ती ग्रीन सब्जी की, किसी भी प्रकार की सब्जी हो, धनिया, पुदीना, पालक, मूली के पत्ते, गोभी के पत्ते, आठ दस सब्जी, दस सब्जी के पत्ते होने चाहिए जिनको ये ब्रेन ट्यूमर की प्रॉब्लम आने से आपको मैं बचाने जा रहा हूं। ये आपको जरूर करना है। दस पत्ते हों तो ज्यादा अच्छा है। डेली का आपको मॉर्निंग में सील बट्टे पर पीसें या ड्रायर कर लें और उसको आप एक कप पेस्ट बन जाएगा आपका। और एक कप ही आपको गर्म पानी लेना है, तेज गर्म पानी, और उसको उसमें डाल देना है पेस्ट को। और मॉर्निंग में आपको इसमें डालना कुछ नहीं है, ना नमक ना कोई भी मसाला, ये आपको सादा ही लेना है ऐसी। और ये जो गर्म पानी में तेज डालने के लिए बोल रहा हूं, तो इसमें जो आप पेस्ट बनाएंगे बहुत बा, बहुत बारीक पेस्ट बन जाएगा ये, जब आप ड्रायर कर लेंगे या सिलबट्टे पर पीस लेंगे इन दस पत्तों को अलग अलग सब्जियों के। तो इसमें आपको डालना कुछ नहीं है और पानी मिला के इसको मिक्स करके आपको गरम गरम, जितना गरम आपको मिल जाए, मैं तेज गरम कह रहा हूं, तेज गरम इसमें एक कप पानी मिला लें और उसको आप पी लें मॉर्निंग में खाली पेट। और एक घंटे तक आपको कुछ भी खाना पीना नहीं है। दोपहर शाम को भोजन में सलाद सबसे ज्यादा खाएं, रोटी कम कर, कर दें आप, जो आपकी खुराक है उससे दो रोटी कम कर दें। ग्रीन सब्जी का सेवन ज्यादा से ज्यादा करें। जितनी आप ग्रीन सब्जी लिक्विड, ग्रीन सब्जी गाढ़ी नहीं होनी चाहिए, इसमें ग्रीन सब्जी लिक्विड होनी चाहिए। जितनी लिक्विड होगी उतना आपको फायदा होगा। गरम मसाला, गरम मसाला नहीं डालना, सादा आपको भोजन करना है। और ये जो आपके जो ब्रेन ट्यूमर बनने वाला है, ये एकदम ऐसे गांठ ये गायब होगी, आपको पता भी नहीं चलेगा। आप दो तीन महीने बाद सीटी स्कैन कराएंगे या एमआरआई कराएंगे तो आपको नजर नहीं आएगी। ये परहेज पे आपको रहना है जिनका शुरुआती है, जिनकी शुरुआती प्रॉब्लम्स है, इसमें आपको बहुत लाभ मिलने वाला है। और इसमें आप, आपको अगर थोड़ी सी ज्यादा बड़ी गांठ है तो आप हमसे दवाई मंगा सकते हैं, नो साइड इफेक्ट दवाई है। छह से सात महीने हम दवाई खिलाते हैं इसमें, और ये ब्रेन ट्यूमर आपका नहीं बनेगा। केमिकल्स की कोई भी चीज आपको नहीं खानी, एक्सपायरी वाली जिस पर एक्सपायरी लिखा है वो बिल्कुल नहीं खाना, जंक फूड बिल्कुल नहीं खाना, इन सब चीजों से बचना है। कोई भी कोल्ड ड्रिंक्स नहीं पीनी है आपको। नींबू की शिकंजी पी सकते हैं, घर में आप, आप बनाइए, नींबू की शिकंजी बना के पी सकते हैं। और चीनी आपको बंद करनी पड़ेगी, क्योंकि चीनी से आप बचेंगे तो ये ये भी इसमें भी केमिकल्स होता है। धागे वाली मिश्री, उसको आप यूज करें अपनी चाय में, दूध में। बाहर की मिठाई बंद, अपनी घर में मिठाई बनाओ धागे वाली मिश्री की या देसी खांड की, इसमें आप ये यूज कर सकते हैं। चीनी से आपको बचना है, क्योंकि चीनी में केमिकल्स होता है, और जिनको ये शिकायत है ब्रेन ट्यूमर या गांठ बन रही है, जैसे ब्रेन ट्यूमर जिसमें फिर ये ब्रेन ट्यूमर का रूप ले लेता है और बहुत दर्द होता है, क्योंकि जिनके गांठ बनती है उनके दर्द होता ही होता है। और ये ब्लॉकेज जो बनती है, दर्द पूरे सर में रहता है और ये घूमता है और ये आपके पीछे भी आएगा। तो इसमें ये मैंने आपको तरीका बताया है, बहुत आसान तरीका है, और सिम्टम्स आपके इसमें जो है बढ़ेंगे नहीं, रुक जाएंगे। हमारी दवाई इसमें छह से सात महीने का ट्रीटमेंट होता है, कुरियर द्वारा मंगा सकते हैं। जिनकी गांठ थोड़ी बड़ी हो गई है वो दवाई मंगा सकते हैं, वो ये गांठ घुल जाएगी। लेकिन परहेज पर आपको यही वीडियो पे परहेज पे रहना होगा जो मैंने आपको बताया है, मैं उसमें यही परहेज बताता हूं। और इसमें खान पीन का मैंने आपको बता दिया है, परहेज मैंने बता दिया है, लक्षण आपको बता दिए मैंने कि ये ब्रेन ट्यूमर कैसे बनता है। जैसे आपके चोट लगी, एक्सीडेंट हुआ, ब्लॉकेज आ गई, आपके दर्द बन रहा है, तो तब भी ये ब्रेन ट्यूमर बन जाता है, क्योंकि गांठ इसमें क्लॉट्स आया और ये धीरे धीरे, क्योंकि परहेज करते नहीं है लोग, कुछ भी देखा वही खा लिया पी लिया, उससे आपको बचना है। अगर ये सिम्टम्स आपके आ रहे हैं तो ये परहेज पर आपको जरूर रहना है। अंडा, मांस, किसी भी प्रकार का मांस, चावल, खटाई, इन चारों चीजों से तो आपको दूर ही रहना है, इससे आपको बचे रहना है, अपना आपको बचाना है और आपकी ये प्रॉब्लम्स बढ़ेंगी बढ़ेगी नहीं। दूध पी सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप इसमें गाय का घी खा सकते हैं, लेकिन जो देसी घी होता है वो नहीं लेना है। गाय का घी वो आप थोड़ा ले सकते हैं, ज्यादा नहीं। एक पूरे दिन में आप 20 से 30 ग्राम घी ले सकते हैं, इससे ज्यादा बिल्कुल भी ना खाएं। गाय के गाय का जो घी है इससे भी आपको बचना है। तो ये प्रॉब्लम्स आपकी बढ़ेगी नहीं और आप अपने आप को स्वस्थ महसूस करेंगे। बहुत लोग ऐसे होते हैं, ये ब्रेन ट्यूमर बन जाता है और ऑपरेशन पे चले जाते हैं, बहुत जल्दी ऑपरेशन पर चले जाते हैं, क्योंकि वो दवाई जो खाते हैं उनको दवाई इस तरीके की दी जाती है कि उनको परेशानी बनी रहती है और कहते हैं पीछा छुटाओ, जल्दी से ऑपरेशन कराओ। तो इसमें ऑपरेशन पे जाते हैं, फिर उनको दोबारा ब्रेन ट्यूमर हो जाता है। ऐसा होता है कि दोबारा ब्रेन ट्यूमर आ गया, वो फिर ऑपरेशन पे जाते हैं। तो ऑपरेशन से भी आप बच सकते हैं। ये परहेज पे रहें, दवाई मंगाएं। और जिनका ब्रेन ट्यूमर बन गया है, पूरा आपकी गांठ बन गई है, ब्रेन ट्यूमर हो गया है, तो आपको ब्रेन ट्यूमर से बचाने के लिए ये परहेज पे रहें और छह से सात महीने दवाई खानी है। लेकिन हम इसमें जो दवाई देते हैं सिर्फ एक महीने की दवाई देते हैं, आप अपना सीटी स्कैन या एमआरआई कराइए, उसके बाद एक महीने बाद फिर आपको कराना है। आपका ये ब्रेन ट्यूमर कम होता है तो हम आगे दवाई चलाते हैं, नहीं तो नहीं देते, क्योंकि ये आपकी बॉडी पर निर्भर होता है कि हमारी दवाई को कैसे कितना एक्सेप्ट करे। ये आपकी बॉडी पर निर्भर करेगा कि हमारी दवाई आप पर कितनी लग रही है। अगर नहीं लगती दवाई तो हम दवाई बिल्कुल नहीं देते। हम केवल एक ही दिन, एक ही महीने की दवाई देते हैं और उसके बाद आप अपना सीटी स्कैन कराएं, एमआरआई कराएं, उसमें आपको पूरा क्लियर हो जाए कि हाँ ये कम हुआ है, तभी हम आगे दवाई चलाते हैं। ये आपकी बॉडी पर निर्भर है कि हमारी दवाई कितना एक्सेप्ट करती है। आप अपने आप को फिर इसमें आगे चल के स्वस्थ महसूस करेंगे, दवाई हमारी चलती रहेगी और आपका ब्रेन ट्यूमर निकल जाएगा। और इसमें आप अपने परहेज पर आपको जरूर रहना है, जितना मैंने आपको बताया है। ये परहेज आपकी जिंदगी के लिए, आपके बचाव के लिए है। और आपकी ये गांठ जो है घुल जाएगी, अगर छोटी है बहुत जल्दी घुल जाएगी, और जिनकी थोड़ी बड़ी है तो वो दवाई मंगा के अपना इसमें ट्रीटमेंट करा सकते हैं। और इसमें डरने की जरूरत नहीं है, ये सिम्टम्स जो होते हैं ये कम हो जाते हैं, बढ़ते नहीं हैं। और जो दर्द इसमें आता है, दर्द भी आपका कम होगा। अगर आप इस परहेज पर भी रहेंगे, जो दर्द है ये दर्द भी आपका कम होगा। और आपका जो खिंचाव, जो भी आपके इसमें दर्द के पेन की वजह से जो आपको प्रॉब्लम्स हो रही है, खिंचाव बन रहा है या आपका दर्द कान के पीछे आ रहा है, ये आपका बंद हो जाएगा। जैसे किसी को चक्कर आ रहे हैं, चक्कर भी आने बंद हो जाएंगे, बहुत कम हो जाएंगे, सिम्टम्स इसमें चेंज हो जाएंगे आपके, अगर आप परहेज पर रहते हैं। और ये परहेज आपका बहुत जरूरी है। और इसी के साथ मैं वीडियो समाप्त करूंगा। अब मैं आपसे आज्ञा चाहूंगा। नमस्कार।
नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। और मुझे बहुत खुशी है कि मेरी वीडियो को पसंद किया गया, देश में ही नहीं विदेशों में भी। हमारे घरेलू इलाज, आयुर्वेदिक इलाज आपके लिए 100% सटीक इलाज आपके लिए दोस्तों।